वाह, ठंड की वजह से शीशा भी जो है इतना धुंधला हो चुका है कि शीशे में बिल्कुल कुछ साफ नहीं दिख रहा है। और अभी अपने क्रिसमस ट्री की लाइट्स भी ऑन है। और यहाँ पे क्या ये डब्बे रखे हुए हैं, तो ये क्रिसमस ट्री के पास मेरे को गिफ्ट मिले हैं यहाँ पे, तो एक बार इनको ओपन करते हैं। Welcome है RANCH SIMULATOR के एक और नए एपिसोड में। और पिछले एपिसोड में मैं यहाँ पे काउस और बुल्स तो ले आया था। अब बस वेट ये है कि वो काउस के बच्चे कब होंगे। और बाहर अभी काफ़ी ज़्यादा ठंड है और अभी हवा भी चल रही है, बट आज ये कि आज थोड़ा उजाला है, थोड़ी हल्की फुल्की धूप तो निकली है। और बाकी अभी यहाँ पे एक बार चल के देख लेते हैं, हो सकता है अपनी काउस ने जो है बच्चे दे दिए हो। तो काउस के एक बार ऊपर चल के देखते हैं, क्योंकि ऊपर मैंने एक BULL तो ऊपर रखा था यहाँ पे, तो एक बार देखते हैं यहाँ पे। तो इधर तो अभी कुछ नहीं है यहाँ पे, तो यहाँ पे तो अभी कोई काउस का बच्चा नहीं हुआ है, तो मेरे को लगता है थोड़ा वेट करना पड़ेगा मुझे। और बाकी एक बार नीचे देख लेते हैं, और नीचे मेरे को ना कुछ चेंजेस भी करने हैं अभी, तो पहले नीचे एक बार देख लेते हैं। तो ये अपनी BEEF COW ये है और BEEF वाला BULL ये है, तो इन्होंने भी कुछ नहीं दिया। और बाकी इधर काउस की शायद थोड़ी सी ना स्पेस की कमी पड़ रही है। वैसे तो मैंने यहाँ पे गेट खुले छोड़ दिए हैं, बट अभी क्या है, अभी ये फालतू में जो बीच में फेंसिंग लगी हुई इनकी कोई रिक्वायरमेंट है नहीं, तो इनको मैं हटा देता हूँ यहाँ से। और बाहर अभी काफ़ी ज़्यादा हवा चल रही है, तो एक बार यहाँ से चलते हैं। और वैसे मैंने बाहर भी लाइटें लगा दी हैं, तो ये जो बीच की फेंसिंग है इनकी कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, तो मैं इनको यहाँ से हटा दूंगा। तो अभी क्या है, अभी यहाँ काफ़ी सारा स्पेस हो जाएगा काउस के घूमने के लिए। और पहले तो ये MILKING MACHINE भी थोड़ी साइड में रखूँ यहाँ पे, तो इस वाली कैन को यहाँ लगा देते हैं। और वैसे इस वाली कैन में भी आ जाएगा और दूध, तो पहले मैं इसको हटा देता हूँ ताकि अपनी काउस के लिए स्पेस हो सके। तो यहाँ से हटाना शुरू करते हैं। तो ये ऑलमोस्ट मैंने इधर के सारे हटा दिए और ये दो रहते हैं, ये हटा देता हूँ। तो ये बस अब एक रह गया, ये भी हटा दिया। और बाकी ये वाली वॉल्स मैं नहीं हटा सकता, मतलब ये वाले तो फिर भी मैं हटा सकता हूँ, तो इनको तो हटा देता हूँ। बाकी ये जो बीच वाले ये मैं हटा नहीं सकता, क्योंकि इस वॉल पे जो है सपोर्ट आ रहा है ऊपर यहाँ पे छत का, तो इसको मैं हटाऊंगा तो ऊपर यहाँ से छत टूट जाएगी, तो इसको नहीं हटा सकते। ये जो हाफ वॉल्स हैं इनको हटा सकते हैं और बाकी उधर की रहने देते हैं, क्योंकि उधर से जाने का रास्ता है ऊपर, तो इसको सेपरेट रखते हैं। अगर मैं इसको हटा दिया तो COW से ऊपर जाने लग जाएंगी और ऊपर से फिर बाहर जाने का रास्ता भी है, क्योंकि रैम के थ्रू काउस फिर नीचे आ सकती हैं। तो बाकी यहाँ पे इतना ठीक है, अब काफ़ी ज़्यादा स्पेस हो गया है। और अपनी कैंस को उठा के यहाँ साइड में रखते हैं। और अभी काउस का जो है मिल्क भी निकालना है, तो मिल्क निकाल के अभी ऊपर मैं सोच रहा हूँ कि अब मैं CHEESE के लिए भी जो है ऊपर रेडी कर दूँ फर्स्ट फ्लोर पे, वहाँ पे CHEESE भी बनाना स्टार्ट कर दें। बाकी इनके खाने वगैरह का तो प्रॉपर है, और पानी का यहाँ पे लगा हुआ है, तो पानी का भी है यहाँ प्रॉपर। बाहर धूप निकल आई है अभी, तो आज काफ़ी दिन बाद धूप निकली है बाहर प्रॉपर। मतलब एक दिन निकली थी बट इतनी नहीं निकली थी। अभी देख लेते हैं, वैसे लाइटें मैं बंद कर दूँ तो लाइटों की कोई रिक्वायरमेंट है नहीं अभी। तो आज धूप तो निकली है, बट हाँ इतनी ज़्यादा भी नहीं है, बट ठीक है निकली है धूप। और जब धूप निकलेगी तो थोड़ी बर्फ़ भी पिघल जाएगी, बट उससे कोई फ़ायदा होता नहीं है। जैसे शाम होती है वैसे ही बर्फ़ फिर से जम जाती है। और अभी मैंने पिक्स के लिए गेट खोल दिए थे, तो अभी पिक्स अपने सारे बाहर घूम रहे हैं और इन्होंने यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा गंदगी मचा दी है, तो ये तो मैं साफ़ कर ही दूँ अभी।
इन्होंने किया क्या इतना सारा इन्होंने जगह जगह हक दिया है। अब ठंड में इतना क्यों हक रहे हैं ये? इन्होंने हद कर दिया है यार। यहाँ पे भी देखो अंदर क्या हाल मचा दिया है यहाँ पे। अभी इतना सारा साफ़ करना पड़ेगा तो उसको साफ़ करता हूँ। और ऊपर से जो नीचे बर्फ़ पड़ी हुई है इसकी वजह से कुछ ज़्यादा ही दिख रहा है। पहले यहाँ पे घास थी तो इतना दिखता नहीं था, तो अभी इसको साफ़ ही कर देता हूँ मैं फटाफट सारे के सारे को। तो इधर से तो साफ़ कर दिया सारा, ऑलमोस्ट मैंने वैसे साफ़ कर दिया है। और धूप भी तो बाहर तेज़ हो गई थोड़ी सी। हाँ अब निकली है प्रॉपर धूप बढ़िया वाली, तो अब सही लग रहा है यहाँ पे। और बाकी अभी धूप निकली है तो अपने पिक्स को भी बाहर ही घूमने देते हैं। और अभी चल के एक बार अपने HORSE को देख लेते हैं। और HORSE को मैं अभी यहाँ से निकालने वाला हूँ, मतलब यहाँ से इसे किसी बाँध के अंदर रखने वाला हूँ, क्योंकि यहाँ पे तो अभी ये ठंड से जो है नहीं बचने वाला, क्योंकि यहाँ तो ठंड काफ़ी ज़्यादा लगती है, क्योंकि अपना ये जो HORSE BARN है पूरा ओपन है और यहाँ पे तो ठंड पूरी प्रॉपर लगेगी। तो इसे बाहर निकाल लेते हैं। हाँ बस इसे लेके चलते हैं। और इसे अभी मैं कहीं पे रख सकता हूँ, तो अभी या तो मैं इसको इधर बांस में रख सकता हूँ, या ले बाँध खाली है तो इनमें रख सकता हूँ, या फिर ऊपर अपने COW BARN के ऊपर ले आ सकता हूँ, वहाँ पे रख सकता हूँ। तो इधर वाले बांस में छोड़ देते हैं, यहाँ वाले बाँध में ठीक है, यहाँ वाले बाँध में अंदर रह लेगा, तो अंदर यहाँ पे बंद भी है, तो यहाँ पे इधर ही छोड़ देते हैं। अभी घूम लेगा यहाँ पे, और अभी फ़िलहाल रात को इसको अंदर करके गेट लगा देंगे यहाँ का। तो अभी मैं सोच रहा हूँ कि यहाँ पे मुझे जो है चीज़ के लिए लगाने हैं, तो यहाँ पहले मुझे दो टेबल बनानी पड़ेंगी, या बिना टेबल के भी, भी काम चल सकता है। तो अभी जो सारा सामान है चीज़ बनाने का वो फोर्ट के अंदर रखा हुआ है। तो एक बार ये वाली गाड़ी ले जाके फोर्ट के अंदर से मैं सामान उठा लेता हूँ, मतलब वो गैस के स्टॉव्स है और पैन वगैरह है, और शायद मोल्ड वगैरह भी पड़े होंगे। अगर मोल्ड नहीं पड़े होंगे तो थोड़े मोल्ड भी ले आऊँगा, क्योंकि अब मिल्क तो काफ़ी सारा आ रहा है। तो अब चीज़ रेडी करना स्टार्ट कर देते हैं। तो यहाँ पे रखा हुआ है सामान काफ़ी सारा, तो ये स्टोव है काफ़ी सारे, तो इन सारों को मैं गाड़ी में लोड कर लेता हूँ। और ये रेनडियर यहाँ पे घूम रहा है फोर्ट के अंदर, और ये पहले यहाँ हिरण घूमा करता था, अब ये रेनडियर घूम रहा है यहाँ पे। तो एक ही तो फोर्ट के अंदर मैंने देखा है, इस जगह पे हमेशा घूमता हुआ मिलता ही है। अभी किधर भाग गया ये रहा, अबे अंदर कहाँ जा रहा है, अंदर फंस जाएगा। इसके सींग इतनी बड़े हो गए हैं, अब अंदर घुस ही नहीं सकता, सींग ही अटक गए उसके। चलो अब ये बचे हुए तो वैसे काफ़ी सारे, इतनों की रिक्वायरमेंट है नहीं, तो यहाँ से पैन ले लेता हूँ खाली। और अभी तो तीन चार से काम चल जाएगा, तो ये चार हो गए और तीन पैन है, तो एक पैन और ले लेता हूँ। अबे आगे से हट यार, कहाँ जंप मार के जा रहा है, अंदर नहीं घुस पाएगा। सींग इतने बड़े बड़े हैं, कहाँ से इतना गेट बड़ा है ही नहीं, कहाँ से घुसेगा अंदर। चलो चार पैन हो गए और उत्तरी पागल है कि ये, भाई भाग जाए यहाँ से। चलो अभी मेरे को वैसे मिल्क कैन में उठा के ले जाने हैं यहाँ से ना, तो अभी फिलहाल तो एक मिनट एक मिनट, यहाँ पे एक ना अपना कूल बॉक्स रखा हुआ है, उसके अंदर वाइट मोल्ड और ब्लू मोल्ड थे, नहीं खाली है पूरा का पूरा। तो अभी ये जाके वाइट मोल्ड और ब्लू मोल्ड लेके आने पड़ेंगे। और अभी पहले चल के इसको सेटअप कर देते हैं, और उसके बाद चलते हैं एक बार वहाँ पे जनरल स्टोर पे, वहाँ से सामान लेके आते हैं।
और बस यहाँ पे इधर यहीं पे सेटअप कर देते हैं। और अभी तो फ़िलहाल मैं इनको यहाँ पे नीचे ज़मीन पे ही सेटअप कर देता हूँ ऐसी, और बाद में टेबल बना लेंगे। तो एक तो यहाँ लगा दी और ये चारों लाइन से लगा देता हूँ मैं यहाँ पे। एक ये हो गया, ये तीन और ये चार। अब इनके पैन भी इनके ऊपर लगा देता हूँ। तो अभी एक बार चलते हैं, पहले मैं ये वाली गाड़ी नहीं, अभी अपनी एसयूवी लेके चलते हैं और सामान लेके आते हैं वहाँ से। और मेरे को एक कूल बॉक्स चाहिए होगा हमारे, यानी कूल बॉक्स तो अपनी एस यू यहाँ सामने खड़ी है, उस पर काफ़ी सारे हैं, उसमें कुछ पोक वगैरह ही पड़ा हुआ है, वो भी सेल करके आना है। और तो इस वाली एस को लेके चलते हैं, इसमें जो कूल बॉक्स में कुछ सामान है उन्हीं को लेके चलते हैं, वहाँ सामान को बेच देंगे और वहाँ से कूल बॉक्स में वाइट मोल्ड और ब्लू मोल्ड में ले आऊँगा वहाँ चीज़ बनाने के लिए। तो ये वाला तो खाली है, इसको तो यहाँ उतार के रख देता हूँ। इसमें है, इसमें है तो इसको सेल करेंगे, इसमें है और इसमें भी है, इसमें भी है, तो तो काफ़ी सारा है, इससे भी काफ़ी अच्छा खासा अमाउंट आ जाएगा। तो जो अपना वाइट मोल्ड और ब्लू मोल्ड का परचेज़ करना है उसकी कुछ कॉस्ट तो यहाँ से मिल जाएगी मेरे को। इसमें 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 सब में है, ठीक है। तो अब एक बार चलते हैं यहाँ से जनरल स्टोर पे, या पहले एक बार रेस्टोरेंट पे भी ट्राई कर लेते हैं, हो सकता है वहाँ पे जो है कोई मल्टीप्लाई वगैरह मिल जाए। अभी गाड़ी की लाइटें ऑन कर लूँ क्योंकि दिन में भी लाइटों की ज़रूरत पड़ रही है। चलो अब ठीक है, अब चलते हैं एक बार पहले रेस्टोरेंट पे, वहाँ देखते हैं शायद मल्टीप्लाई वगैरह कुछ मिल जाए। तो ये यहाँ पे आ गया हूँ मैं रेस्टोरेंट पे, बस यहाँ पार्क कर देते हैं यहाँ, ठीक है, थोड़ा बैठ के निकलते हैं यहाँ से। अ, अभी ROOSTER मीट पे मल्टीप्लाई चल रहा है, ROOSTER मीट तो मेरे पास है भी नहीं। और यहाँ पे भी कुछ चेंज हुआ है क्या? अ, ये क्या है यहाँ पे नया? नहीं ये पहले से था या लग रहा है मेरे को ये वाली रोड जो है नई आई है, तो शायद सिटिंग अरेंजमेंट यहाँ पे चेंज हुआ है। और वैसे ये तो वही पुराना बंदा ही है। तो ठीक है, यहाँ पे देखते हैं अब कितने मिल रहे हैं इन सब, इन सब के मिल रहे हैं nineteen hundred fifty three dollar. तो ठीक है, अपना कुछ ब्लू मोल्ड का और वाइट मोल्ड की कुछ कीमत तो यहाँ से रिकवर हो जाएगी। और वैसे तो ब्लू मोल्ड वाइट मोल्ड जो है इतने महंगे भी नहीं आते, थोड़े से महंगे हैं, बट क्या है कि चीज़ बिकता भी तो महंगा है, उसमें प्रॉफिट भी जो है अच्छा खासा हो जाता है। तो अब यहाँ से सीधा चलते हैं जनरल स्टोर पे। और अभी वैसे मेरे को इस गाड़ी का ना पेंट भी चेंज कराना है, ये पेंट अच्छा नहीं लग रहा मेरे को अब ना, ये इस पेंट को काफ़ी टाइम हो चुका है। तो अभी एक बार इसका पेंट भी चेंज मैं यहाँ से करा ही लेता हूँ। तो यहाँ से इसका पेंट मेरे को कराना है, जो इसका पहले मैंने पेंट यूज़ कर रहा था मेरे को वही वाला पेंट कराना है इसका। हाँ ये वाला पेंट ठीक है, और बाकी एक्स्ट्रास में तो कुछ नहीं, अपनी किट पहले लगी हुई है यहाँ पे। आगे फ्रंट ग्रिल और छत पे सामान रखने के लिए तो इतना ठीक है, बस चलो ठीक है, ये तो कर दिया अपग्रेड। और ये वाला कलर पहले मैं इस गाड़ी पे यूज़ करता था, तो ये वाला कलर मेरे को ज़्यादा बेटर लगता है जो अभी करंट कलर यूज़ कर रहा था उससे। तो ये वाला कलर ठीक है। बस अब जनरल स्टोर चल के वाइट मोड और ब्लू मोड ले लेते हैं। तो बस पहुँच गया हूँ जनरल स्टोर। और अब आज यहाँ से चलते हैं इस वाले गेट से। इस वाले गेट पे कुछ प्राइस लिस्ट वगैरह भी लगी हुई है, ये भी मुझे देखनी है। तो ये क्या, अच्छा बिजनेस आवर लिखे हुए हैं मंडे एट टू नाइन। ये टाइम चेंज हो गया, पहले ये एट टू एट था, मतलब ये रात के आठ बजे तक खुलता था, अब ये रात के नौ बजे तक हो गया है, तो टाइम यहाँ चेंज हुआ है, तो एक घंटा एक्स्ट्रा खुलता है अब। तो white mould to one twenty five dollar का है और blue mould two thirty dollar का है। तो अभी क्या करते हैं, पाँच पैकेट ले लेते हैं इसके, पाँच काफ़ी होंगे, और पाँच ब्लू मोल्ड के ले लेते हैं, तो इतना काफ़ी है। ये आ गया है seventeen hundred seventy five dollar का। तो मुझे नाइनटीन हंड्रेड डॉलर तो रेस्टोरेंट से सेल करके मिले थे, तो उससे कम कीमत में इतना आ गया। तो मैं करता हूँ एक और ले सकता हूँ, तो अब ये नाइनटीन हंड्रेड डॉलर का हो गया। तो छः वाइट मोल्ड हो गए और पाँच ब्लू मोल्ड हो गए, तो इतना ठीक है। और अब मेरे को इन्हें जो है ले जाना है कूल बॉक्सेस में। और इतना अंधेरा कैसे हो गया यार, एकदम से लाइट ऑन करता हूँ अपनी। और इन्होंने कहाँ पे दिया, इन्होंने नीचे फेंक के दिया, मैं बता दें नीचे यहाँ पे फेंक देंगे। तो अब फटाफट से बदलता हूँ क्योंकि रात हो गई है और अब फिर से बर्फ़ गिरनी शुरू हो गया है। तो हो गया एक दो तीन चार पाँच छः, तो मुझे पाँच ब्लू मोल्ड और पाँच वाइट मोल्ड तो मिल गए, बट एक वाइट मोल्ड का पैकेट इन्होंने पता नहीं कहाँ फेंक दिया यार, दिख ही नहीं रहा। ये रहा, ये रहा, मिल गया, मिल गया। एक तो पैकेट ऐसा है कि बर्फ़ में जो है दिखता नहीं है, और बाकी अब इसे रख के फटाफट चलते हैं क्योंकि अब फिर से बर्फ़ गिरनी शुरू हो गई और काफ़ी तेज़ तूफान हो गया। तो अभी तो तूफान काफ़ी ज़्यादा तेज़ है, तो अभी तो फटाफट क्या करता हूँ, गाड़ी की लाइट तो पहले कर दूँ बंद मैं, और अभी सो जाता हूँ चल के, क्योंकि अभी इतनी तेज़ तूफान में काम नहीं हो सकता।
The next day.
वैसे तूफान मुझे लगने रुकने वाला है, तो एक काम करता हूँ, गाड़ी को मैं ऊपर लेके चलता हूँ। तो ऊपर वहीं पे जो है अपना चीज़ वहीं प्रोड्यूस करना है, तो गाड़ी को ऊपर ही चढ़ा देता हूँ मैं यहाँ पे। वैसे वैसे इस वाली गाड़ी को मैंने कभी ऊपर चढ़ाया नहीं है, तो एक बार ट्राई कर लेते हैं। हाँ चढ़ गई है भी ईजिली। तो थोड़ा सा रिवर्स लेना पड़ेगा, और रिवर्स, हाँ थोड़ा सा रिवर्स लेके बस यहाँ पे छोड़ देते हैं इसको, या इधर की साइड थोड़ा पार्क कर देता हूँ यहाँ पे, ठीक है। और अभी मुझे मिल्क लेके आना पड़ेगा जैसे चीज़ प्रोड्यूस करने के लिए। और अभी वैसे काउस को भी देख लेते हैं। तो इधर तो कुछ नहीं हुआ है यहाँ पे भी, और यहाँ पे भी कुछ नहीं है। तो ये वाला कैन जो है मिल्क का पूरा है, तो इसको लेके चलते हैं, इससे चीज़ रेडी कर लेते हैं। तो अभी यहाँ पे इसमें ऐड किया, इसमें ऐड किया, इसमें ऐड किया, इसमें ऐड किया, तो इसको निकाल लेते हैं मोल्ड के यहाँ से। और अभी ब्लू मोल्ड वाले चीज़ बना लेते हैं। तो ये ब्लू मोल्ड इसमें ऐड कर दिया, इसमें, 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 ठीक है। अब बस इसे स्टार्ट कर देते हैं यहाँ पे होना। इसमें आ जाएंगे अभी यहाँ पे छः, छः बारह और यहाँ अट्ठारह, चौबीस, तीस, तीस आ जाएंगे यहाँ पे। ये हो गई चीज़ रेडी, इसको लेके यहाँ पे लगाया था रेडी होने के लिए। मतलब अभी यहाँ पे चीज़ सिर्फ ये बनाया है, अभी प्रॉपर रेडी नहीं हुआ है सेल करने के लिए। अभी जब मैं यहाँ पे स्टोरेज में लगा दूंगा तो कुछ टाइम बाद हंड्रेड परसेंट हो जाएगा, तो तब ये रेडी हो जाएगा सेल करने के लिए। और अभी क्या सोच रहा हूँ मैं कि पहले तूफान हो जाए उसके बाद चीज़ प्रोड्यूस करेंगे, क्योंकि अभी यहाँ पे सारी बर्फ़ आ रही है और यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा तेज़ हवा चल रही है। तो अभी एक काम करता हूँ, थोड़े टाइम के लिए मैं घर के अंदर चलता हूँ, उसके बाद एक बार तूफान रुक जाएगा तो फिर आके देखते हैं एक बार यहाँ पे। और अभी अपने क्रिसमस ट्री की लाइट्स भी ऑन है, और यहाँ पे क्या ये डब्बे रखे हुए हैं, तो ये क्रिसमस ट्री के पास मेरे को गिफ्ट मिले हैं यहाँ पे, तो एक बार इनको ओपन करते हैं।
तो इसमें मिला है ये फायर क्रैकर्स और इस वाले में क्या मिला है? और इसमें मिले है एक मुझे मुर्गी, वाह। और इसमें इसमें फायर क्रैकर, तो ये काफ़ी सही है, क्रिसमस के पास गिफ्ट मिल रहे हैं। चलो अपने को एक मुर्गी और मिल गई, इसको यहाँ छोड़ते हैं अंदर। यहाँ पे ये अपनी फ्री वाली मुर्गी है, इसको यहाँ छोड़ देते हैं। ये काफ़ी अच्छा है। ऐसे तो मैं सोच रहा हूँ कि फिर ऐसे पाँच छः ट्री और बना देता हूँ और फिर उससे काफ़ी सारे गिफ्ट मिलेंगे। तो ये मेरे को लगता है रोज़ एक गिफ्ट मिलता है। तो अभी फ़िलहाल पहले तो एक बार अंदर चलते हैं, क्योंकि बाहर तो इतनी ज़्यादा तेज़ हवा चल रही है जिसकी कोई लिमिट नहीं है। ये अभी ठंड का मौसम यहाँ पे काफ़ी दिन तक रहने वाला है, बट ये सही है। तो, तो अभी क्या करते हैं, अभी बाहर तेज़ हवा चल रही है, पहले तो मैं अपना गेट बंद कर दूँ और अभी यहाँ पे थोड़ी सी ये आग जला लेते हैं और थोड़ी देर बैठते हैं यहीं पे अंदर, थोड़ी देर कुछ घूमते हैं और कुछ देखता हूँ यहाँ पे। और ये अपना क्या है, ये कि तो ये म्यूज़िक वाला तो ये शायद बाद में अब आया या पहले था या मेरे को ध्यान नहीं दिया मैंने। तो ये एक बार इसको प्ले करते हैं। ओके, यहाँ पे ये भी है, एक कैंडल भी है। कैंडल, अच्छा कैंडल तो काफ़ी ज़्यादा रोशनी दे रही है। या कैंडल की रोशनी कुछ ज़्यादा ही तेज़ है, इसको तो बंद करो पहले तो। ये जो इसका आर्म है इसको उठा के मेरे को डिस्क के ऊपर रखना पड़ेगा। हाँ अब ये प्ले हो जाएगा। अब इसको मैं ऑन कर देता हूँ यहाँ से, ये वाला बटन है इसका ऑन करने का। आवाज़ तो कोई नहीं आ रही। दूसरा ट्रैक लगा के देखता हूँ, अभी भी आवाज़ नहीं आ रही। चलो उसको बाद में चेक करेंगे इसकी आवाज़ क्यों नहीं आ रही। और ये काफ़ी पुराना भी लग रहा है, तो हो सकता है थोड़ा बहुत इशू हो गया हो, क्योंकि काफ़ी पहले चला करते थे ये। तो अभी इसको तो फिर बाद में चेक करेंगे। इसका कवर ज़रा बंद कर दूँ तो ठीक है, कवर बंद कर दिया। और ये इधर बुक रखी हुई है और ये इधर हीटर आया हुआ है, क्या आया हुआ है? ये हीटर है। तो ये हीटर वो वाला हीटर है जो पानी वाला होता है, जो गर्म पानी लाइंस में घूमता है और ये घर को हीट करता है। बाकी अभी एक बार ऊपर चल के देखता हूँ, हो सकता है ऊपर भी कुछ नया आया हो। और वैसे ये तो यहाँ पे जूतों का ब्रश रखा हुआ है जूते साफ़ करने के लिए। और इधर तो अपना टीवी है और ये इधर अपना गेमिंग का रखा हुआ है। और यहाँ पे ये लैंप है जो ऑन हो जाता है। और बाकी यहाँ पे तो कुछ नया नहीं आया। यहाँ पे एक रेडियो है पुरानी, इस रेडियो में भी थोड़ा इशू है, ये भी कई बार चलती है कई बार नहीं चलती। वाह, ठंड की वजह से शीशा भी जो है इतना धुंधला हो चुका है कि शीशे में बिल्कुल कुछ साफ नहीं दिख रहा है। शीशे पे ओस जम गई है, ये देखो शीशे पे ओस जमी हुई है, कुछ क्लियरली दिख ही नहीं रहा है। लाइट ऑन कर दो थोड़ी सी, नहीं ये ओस ही जम गई है प्रॉपर, यहाँ कुछ नहीं दिख रहा है शीशे में ना। और बाहर तो यहाँ अभी प्रॉपर स्नो पड़ रही है और हवा भी तेज़ चल रही है। एक काम करता हूँ मैं यहाँ पे कुछ देर और सो जाता हूँ, उसके बाद देखेंगे एक बार चल के।
One hour later.
तो अभी काफ़ी देर सोने के बाद देखता हूँ बाहर चल के कि बाहर वैसे रुकी है, शायद थोड़ी कम तो हुई होगी यार, बाहर चल के पता चलेगा। बाहर देखते हैं कि स्नो कितनी कम हुई है, क्योंकि जब तक इतनी तेज़ स्नो का तूफान चल रहा है कोई काम हो नहीं सकता। तो अभी देखते हैं, वैसे कुछ तो मेरे को लग रहा है थोड़ी सी तो कम हो गई है, तूफान तो नहीं है बट ये अभी हवा चल रही है। और अपनी एक पंपकिन वाली लाइट है, उसको मैं ज़रा एक बार ले आके ना ऊपर लगा देता हूँ। ये पंपकिन वाली लाइट ये रही। और अभी क्या है, अभी इस वाली लाइट को मैं यहाँ पे कहीं पे लगा देता हूँ, इधर रख देते हैं कोने में ना, ये बाहर पड़ी हुई थी वहाँ पे बर्फ़ में, तो इसको यहाँ रख के बस इसको ऑन कर देते हैं। और यहाँ पे कोने में थोड़ी रोशनी हो जाएगी। और अभी ऐसी तीन लाइटें बिल्कुल छत पे रखी हुई हैं ऊपर, तो मैं उन्हें भी उतार लेता हूँ या फिर उन्हें वहीं पे ऑन कर देता हूँ। तो एक बार भी छत पे चलते हैं यहाँ से।
तो ये छत पे अपनी तीन लाइटें जो मैंने यहाँ रखी हुई हैं, इनको भी ऑन करते हैं, थोड़ा सा बर्फ़ का टाइम है तो यहाँ पे सही रोशनी हो जाएगी। तो ये तीनों लाइटें कर दी हैं ऑन और अभी इधर से चलते हैं, नहीं इधर से उतरता हूँ आराम से यहीं से, और वैसे यहाँ से एक रास्ता नीचे उतरने का ये रहा, तो यहाँ से उतर सकते हैं। बस ये यहाँ से सीधा मैं ये फर्स्ट फ्लोर पे आ गया और ये इधर से नीचे यहाँ पे, और अब जो है प्रॉपर धूप निकल आई है। और अभी एक बार ये पेड़ भी काफ़ी अच्छे लग रहे हैं, एक बार उनके पास चल के देखते हैं। और ये पेड़ पूरे बर्फ़ से ढके हुए हैं, तो ये काफ़ी सही लग रहे हैं। ये पेड़ों का इफेक्ट जो है काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। और इधर वाले पेड़ ये भी काफ़ी सही लग रहे हैं। तो पेड़ों के पत्तों को जो है बर्फ़ ने ढका हुआ है, तो ये पूरा अच्छा लग रहा है सारा सारा यहाँ पे पूरा स्नो ही स्नो है। और सामने माउंटेन तो पूरे बर्फ़ से ढके हुए हैं और काफ़ी ज़्यादा बर्फ़ है। और वैसे इन पहाड़ों के टॉप पे तो पहले भी बर्फ़ रहती थी, तो पहले एक वीडियो पे मैं इस माउंटेन के टॉप पे गया था और वहाँ पे मैंने बर्फ़ देखी थी, पर उस टाइम क्या था सिर्फ टॉप पे ही बर्फ़ थी, और अभी तो सारे में बर्फ़ ही बर्फ़ है। अभी तो चारों तरफ जितने भी ये माउंटेन्स हैं सब पे बर्फ़ ही बर्फ़ है। तो अभी तूफान वगैरह तो प्रॉपर रुक चुका है और अभी एक बार अंदर चल के देख लेते हैं कि काउस का क्या स्टेटस है। और यहाँ पे ये वाली COW, और COW ने बेबी डिलीवर कर दिया है, तो ये छोटा COW का बेबी यहाँ पे आ चुका है। और ये क्या सही है इसकी, मतलब ये आवाज़। और बाकी और देखते हैं और भी, और हाँ यहाँ पे भी एक डिलीवर हुआ है, एक तो ये रहा और इधर हाँ सिर्फ एक ही डिलीवर हुआ है। और ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा है क्योंकि पास से चल के देखता हूँ उसको मैं ना, तो ये देखने में काफ़ी ज़्यादा सही लग रहा है। और अभी एक बार ऊपर चल के भी देख लेते हैं। तो यहाँ पे भी एक मिनट, एक मिनट, अरे भाग नहीं, भाग नहीं, रुक जा, रुक जा। तो यहाँ पे भी एक बेबी COW है, तो तीन बेबी COW नए हो गए हैं। तो अभी अपने पास सही है, पहले ही इतनी सारी काउस थी और तीन नए छोटे काउस के बच्चे और आ गए हैं। तो अभी ऐसे तो मुझे जो है यहाँ पे अपने इस COW BARN को और बड़ा करना पड़ेगा। अभी तो इस COW BARN में मतलब कैपेसिटी ट्वेंटी काउस की है और ऐसे तीन बेबी तो अभी आ चुके हैं, तो ट्वेंटी थ्री पहले ही हो चुकी है। हो सकता है फिर मैं इस वाले के जो बीच वाला पोर्शन है इसमें भी काउस के लिए बना दूँ, तो फिर जो CHEESE के प्रोडक्शन के लिए है वो मैं अलग से बना लूँगा। इस वाले फर्स्ट फ्लोर को यहाँ पे काउस के लिए ही रख देंगे, तो फर्स्ट फ्लोर पे यहाँ पे सारे पे काउस आ जाएंगी, क्योंकि अभी काउस के काफ़ी सारे बेबी और डिलीवर होने वाले हैं। तो फिर नेक्स्ट वीडियो में देखते हैं कि कितने काउस के और बेबी नए डिलीवर होते हैं और उसके हिसाब से फिर डिसाइड करते हैं। और बाकी आज के लिए फिर इस वीडियो में इतना। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।